नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग क्लास नाइन्थ गणित प्रश्नावली 1.1 हल करेंगे दोस्तों। दोस्तों चलते हैं सवाल पे। सवाल में है दोस्तों कि क्या शून्य एक परिमेय संख्या है, क्या इसे आप p बटे q के रूप में लिख सकते हैं, जहां p और q पूर्णांक है और q not equal to zero. यानी कि कहने का मतलब ये होता है, पहले हम लोग समझते हैं कि परिमेय संख्या क्या होता है। दोस्तों परिमेय संख्या उसे बोलते हैं जिसे हम p बटे q के रूप में लिख सकते हैं, यानी कि अंश और हर के रूप में लिख सकते हैं। तो सवाल में बोला है कि क्या शून्य एक परिमेय संख्या है जहां p और q पूर्णांक है और q not equal to zero. कहने का मतलब q क्या है, q हम लोग का हर है। तो कह रहा है कि क्या शून्य एक परिमेय संख्या है बताइए, और जहाँ पे q not equal to zero यानी कि जो q है जीरो नहीं होना चाहिए, जीरो के बराबर नहीं होना चाहिए। कहने का मतलब कुछ न कुछ अंक होना चाहिए, यानी कि एक दो तीन चार पाँच कुछ भी हो सकता है। तो हम लोग सबसे समझेंगे, ध्यान दीजिएगा। मान लीजिए पहला सवाल है कि जीरो परिमेय संख्या है कि नहीं है। तो हम लोग पहले समझ लिए कि परिमेय संख्या क्या होता है। परिमेय संख्या उसको बोलते हैं जिसे हम लोग p बट्टे q के रूप में लिख सकते हैं, यानी कि अंश और हर के रूप में अगर लिख सकते हैं किसी संख्या को तो उसको हम लोग बोलेंगे परिमेय संख्या है। अब समझिएगा, जो जीरो है, अब यहाँ पे बोला है कि जो q है नॉट इक्वल टू जीरो, यानी कि जो q का मान है जीरो नहीं है, एक दो तीन चार पाँच कुछ भी है। अब क्या करेंगे हम लोग, पहले लिखेंगे माना q बराबर एक दो तीन चार पाँच डैश डैश डैश, जितना सारा मान सकते हैं मान लीजिएगा। अब समझिएगा, जीरो है तो हम लोग जीरो को लिख सकते हैं कि नहीं, जीरो बट्टा वन, जीरो बट्टा टू लिख सकते हैं, क्योंकि अगर जीरो में एक से भाग देंगे तो जीरो ही होगा, कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। जीरो में दो से भाग देंगे जीरो ही हो जाएगा, कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। और क्या हो गया, p बट्टे क्यू के रूप में हो भी गया। और क्या हो गया, q not equal to zero भी हो गया, यानी कि q क्या है, जीरो नहीं है, यानी कि कुछ ना कुछ अंक है। तो कहने का मतलब क्या हुआ कि जो जीरो है ये भी एक परिमेय संख्या है, क्योंकि यहाँ पे क्या है, जीरो को हम लोग लिख सकते हैं जीरो बटे एक, जीरो बटे दो, जीरो बटे तीन, जीरो बटे कुछ भी आप लिख सकते हैं अंक, क्योंकि अगर जीरो में किसी भी संख्या से भाग देंगे आप तो आपका जीरो हो जाएगा। और मेन काम यह है कि p और q के रूप में हो भी जाएगा, और q क्या है, जीरो भी नहीं होगा, यानी कि और क्या हो जा रहा है, जीरो नहीं हो रहा है q का मान, कुछ ना कुछ हो ही जा रहा है। तो कहने का मतलब पूरा बात सेट हो गया। तो क्या लिखेंगे हम लोग कि जीरो जीरो एक परिमेय संख्या है। इस प्रकार से हम लोग का पहला सवाल हो गया दोस्तों। दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि पहला सवाल आपको बहुत ही अच्छे तरीके से समझ में आ गया। अब करेंगे हम लोग सवाल नंबर दूसरा। दोस्तों जो सवाल नंबर दूसरा है, सवाल नंबर दूसरा को और तीसरा को दो तरीकों से मैं करूँगा, इसलिए इस वीडियो को प्लीज़ देखिएगा लास्ट तक, ताकि आपको दोनों ही तरीका आपको बहुत ही अच्छे तरीके से समझ में आ जाए, क्योंकि जो दोनों तरीके हैं बहुत ही आसान है पहली बात, और दूसरी बात यह है कि जो फर्स्ट तरीका है थोड़ा सा कन्फ्यूजन वाला है, तो आप दोनों ही तरीकों को समझ लीजिएगा ताकि आपको बीच का अंतर पता लग सके। दोस्तों पहले हम लोग सवाल पढ़ते हैं। सवाल में है ये कि तीन और चार के बीच में छः परिमेय संख्याएं ज्ञात कीजिए। सवाल क्या है, ध्यान दीजिएगा। तीन और चार के बीच छः परिमेय संख्या ज्ञात कीजिए। ज्ञात कीजिए। दोस्तों इस सवाल को मैं दो तरीकों से लगाऊंगा। पहला तरीका यह है, पहला विधि, संख्या क्या है, तीन और चार के बीच यानी कि छः परिमेय संख्या निकालना, ध्यान दीजिएगा। लिखिएगा, यदि तीन और चार के बीच छः परिमेय संख्या के लिए, अब ध्यान दीजिएगा, अगर संख्या तीन और चार के बीच छः परिमेय संख्या कहेगा तो करते ये हैं कि अगर छः परिमेय संख्या कहेगा तो छः प्लस एक यानी कितना हो जाएगा, सात हो जाएगा। तो सात से अंश और हर दोनों में गुणा करने पर, सात से अंश और हर दोनों में गुणा करने पर, ध्यान दीजिएगा, यानी कि तीन में क्या करेंगे, अब तीन को क्या लिख सकते हैं, तीन को हम लिख सकते हैं तीन बट्टा एक, यानी कि तीन में अगर एक से भाग देंगे कोई फ़र्क होगा नहीं, और क्या हो गया हमारा अंश और हर भी बन गया। यानी क्या करेंगे, हमने लिखा है कि तीन और चार के बीच अगर छः संख्या पूछेगा, छः परिमेय संख्या पूछेगा, तब क्या करेंगे हम लोग, अगर छः परिमेय संख्या पूछेगा तो छः में एक जोड़ेंगे तब कितना हो जाएगा, सात हो जाएगा। और सात से ही क्या करेंगे कि तीन के भी अंश और हर में गुणा करेंगे और चार के भी अंश और हर में गुणा करेंगे, यानी कि क्या करेंगे, इसके अंश में सात से गुणा, हर में सात से गुणा, बट्टा में एक करने से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, इसलिए मैंने किया है क्योंकि आपको अंश और हर मिल जाए। फिर क्या करेंगे, इसी प्रकार सेम चार को भी करेंगे, यानी कि चार बटे एक क्या करेंगे, सात से गुणा ऊपर सात से नीचे। अब क्या होगा, सात तिया इक्कीस बट्टा सात, यहाँ पे कितना होगा, सात चौक अट्ठाईस बट्टा सात, यानी कि तीन और चार के बीच छः परिमेय संख्या पूछा था। अब तीन किसके बराबर हो गया, तीन हो गया इक्कीस बट्टे सात के बराबर, चार किसके बराबर हो गया, चार हो गया अट्ठाईस बट्टे सात के बराबर, यानी कि तीन हो गया इक्कीस बट्टे सात के बराबर, चार हो गया अट्ठाईस बट्टे सात के बराबर, यानी कि इक्कीस बट्टे सात और अट्ठाईस बट्टे सात के बीच की जो संख्याएं हैं इसको हम लोग लिख लेंगे, यानी कितना होगा, ध्यान दीजिएगा, इक्कीस बट्टे सात, बाईस बट्टे सात, तेईस बट्टे सात, चौबीस बट्टे सात, पच्चीस बट्टे सात, छब्बीस बट्टे सात, सत्ताईस बट्टे सात। इस प्रकार से हम लोग लिख लेंगे। ये हम लोग का हो जाएगा छः परिमेय संख्या पूछा था, यानी कि अब ध्यान दीजिएगा इक्कीस बट्टे सात और अट्ठाईस बट्टे सात के बीच की पूछा था, तो हम लोग इक्कीस बट्टे सात नहीं लेंगे, यानी कि इसके बीच का लेंगे। तो बीच में कौन आएगा, एक दो तीन चार पाँच छः आ गया, यानी कि अट्ठाईस से पहले सत्ताईस होगा और इक्कीस के बाद बाईस, यानी कि यहाँ से हम लोग लेंगे। तो क्या हो गया हम लोग का ये इतना जो है आंसर हो गया, यानी कि ये हम लोग का इक्कीस बट्टे सात और अट्ठाईस बट्टे सात के बीच की परिमेय संख्या हो गया। ये हम लोग का पहला विधि हो गया दोस्तों। दोस्तों दूसरा विधि ये है, ध्यान दीजिएगा, दूसरा विधि है तीन और चार के बीच छः परिमेय संख्या पूछा है, छः परिमेय संख्या। ध्यान दीजिएगा, जो छोटा होता है, यानी कि दो संख्या है तीन और चार, जो छोटा रहेगा उसको मानेंगे x के बराबर, जो बड़ा रहेगा उसको मानेंगे y के बराबर, यानी कि छोटा कौन है, तीन है, तो इसको मान लेंगे x बराबर तीन, y बराबर चार। जितना परिमेय संख्या पूछता है उसको मानते हैं n बराबर, यानी कि छः परिमेय संख्या पूछा है तो इसको मानेंगे n बराबर छः।
अब क्या करते हैं, एक होता है डी, तो यहाँ पे क्या करेंगे, डी बराबर क्वेश्चन मार्क, यहाँ पर हम लोग डी का मान निकालेंगे। अब दोस्तों डी का मान कैसे निकालेंगे, तो होता है डी बराबर y minus x by n plus one, ये दोस्तों एन है। अब क्या करेंगे, यहाँ से निकालेंगे किसका मान, डी का। ध्यान दीजिएगा, डी बराबर क्या हो गया, y माइनस एक्स, वाई का मान कितना है, चार है, एक्स का मान कितना है, तीन है, बट्टा एन प्लस वन, एन कितना है, सिक्स है, प्लस वन कितना हो गया, चार में से अगर तीन घटेगा तो बचेगा एक बट्टा छः एक सात। अब दोस्तों यहाँ पे क्या हो गया कि हम लोग का x का मान, y का मान, n का मान और d का मान भी पता हो गया। अब क्या करते हैं, हम लोग लिखते हैं कि माना छः परिमेय संख्या, छः परिमेय संख्या बराबर, ध्यान दीजिएगा, पहला परिमेय संख्या होता है x प्लस डी, दूसरा होता है x प्लस टू डी, तीसरा होता है x प्लस थ्री डी, चौथा x प्लस फोर डी, यानी कि डी वाला संख्या बढ़ते जाएगा, आपको आपसे जितना पूछेगा। चार ठो निकल गया। इसी प्रकार से पांचवा क्या होगा, x plus five d, x plus six d. इस प्रकार से हम लोग का छः परिमेय संख्या हम लोग मान लिए। अब क्या करेंगे कि यानी कि पहला निकालेंगे, तो पहला क्या है, एक्स प्लस डी, यानी कि एक्स प्लस डी, एक्स का मान कितना है, एक्स का मान है तीन प्लस डी का मान कितना है, एक बट्टे सात, यानी कितना हो गया, सात तीन इक्कीस, एक बाईस बट्टे सात, बाईस बट्टे सात। इसी प्रकार से हम लोग रखेंगे एक्स प्लस टू डी में, तो हम लोग का आएगा तेईस बट्टे सात। सबका रखेंगे तो कुल मिला के ये ही वाला आ जाएगा दोस्तों। इस प्रकार से ये हम लोग का दो तरीका से सवाल लग गया। दूसरा सवाल सेम इसी तरीका से हम लोग लगाएंगे तीसरा सवाल, लेकिन दोस्तों अगर आप इन दोनों तरीकों से लगाएंगे तो तीसरा सवाल का आंसर नहीं दिया है, तीसरे सवाल का कोई भी लॉजिक नहीं मिल रहा है, लेकिन तीसरे सवाल को भी मैं बताऊंगा। अगर आप तीसरे सवाल को भी इसी तरीके से हल करेंगे तो आपका सवाल गलत नहीं होगा, हालांकि आपका आंसर किताब से नहीं मिलेगा लेकिन आपका सवाल गलत नहीं होगा। ध्यान दीजिएगा, मैं समझाता हूँ तीसरे सवाल को। अब दोस्तों चलते हैं हम लोग तीसरे सवाल में, तीसरे सवाल को समझते हैं अच्छी तरीके से। अब दोस्तों आप यहाँ देखिएगा, तीसरा सवाल में बोला है कि तीन बटे पाँच और चार बटे पाँच के बीच पांच परिमेय संख्याएं ज्ञात कीजिए। ध्यान दीजिएगा, तो जिस प्रकार से हमने दूसरा सवाल बताया था उसी प्रकार से अगर तीसरे सवाल को करें तब देखते हैं कितना आंसर आता है और वो आंसर हमारा सही होगा, इसमें कोई टेंशन की बात नहीं है। हम लोग पहले अपने तरीके से हल कर लेंगे, इसके बाद किताबी वाला जो आंसर आया है उसको भी लाएंगे। पहले हम लोग अपने तरीके से हल करते हैं।
दोस्तों अगर अपने तरीके से हल करें तो हम लोग क्या किए थे, यानी कि तीन और चार के बीच पूछा था तो क्या किए थे हम लोग कि वहाँ पे छः परिमेय संख्या पूछा था, छः में एक जोड़ करके सात से अंश और हर में गुणा कराए थे। सेम वही तरीका यहाँ भी लगाएंगे, यानी कि यहाँ क्या पूछा है कि पाँच परिमेय संख्या पूछा है तो हम लोग लिखेंगे यहाँ पे कि तीन बट्टे पाँच और चार बट्टे पाँच के बीच पाँच परिमेय संख्या निकालने के लिए निकालने के लिए यानी कि पाँच परिमेय संख्या है तो पाँच में एक जोड़ेंगे कितना हो जाएगा छः, छः से अंश और हर में गुणा कराने पर, में गुणा करने पर, यानी क्या करेंगे हम लोग तीन बट्टे पाँच के अंश और हर में क्या करेंगे छः से गुणा करेंगे। इसी प्रकार से चार बट्टे पाँच के अंश और हर में क्या करेंगे छः से गुणा करेंगे। ध्यान दीजिएगा, यानी कि तीन बटे चार को हमने इतना बना दिया और चार बटे पाँच को इतना बना दिया। अब क्या होगा, छः तिया अठारह बट्टा छः पच्चे तीस, यहाँ पर क्या होगा चार छक चौबीस बट्टा पाँच छक्का तीस, यानी कि यहाँ पे पाँच परिमेय संख्या पूछा है तो हम लोग क्या करेंगे अठारह और चौबीस के बीच में पाँच छः लिख लेंगे, कितना होगा ध्यान दीजिएगा। अठारह बाद क्या होता है उन्नीस बट्टा तीस एक, बीस बट्टा तीस दो, इक्कीस बट्टा तीस तीन, बाईस बट्टा तीस चार, तेईस बट्टा तीस, इस प्रकार से हम लोग का पाँच हो गया। दोस्तों ध्यान दीजिएगा अठारह और चौबीस को नहीं लेना है क्योंकि इसके बीच की परिमेय संख्या पूछा है, तो बीच में कौन है उन्नीस से लेकर के तेईस तक, एक दो तीन चार पाँच हम लोग का हो गया। ये हम लोग का आंसर हो गया अपने रूल नियम से। अब दोस्तों हमने बताया था दूसरा रूल नियम, दूसरा में क्या था कि हम लोग मानते हैं छोटे वाले को x और बड़े वाले को y, और n का मान होगा पाँच और d का मान निकाल लेंगे सेम इसी तरीके से, यानी कि y minus x by n plus one से। अब दोस्तों अगर उस तरीके से भी अगर आप हल करेंगे तो आपका आंसर सेम टू सेम इतना ही आएगा, लेकिन किताब में कितना आंसर है ध्यान दीजिएगा। यहाँ पे किताब में आंसर दिया है यहाँ पे किताब में आंसर दिया है कि तीन बट्टे पाँच बराबर तीस बट्टे पचास, चार बट्टे पाँच को लिखा है चालीस बट्टे पचास, अतः पाँच संख्याएँ यानी कि पाँच संख्याएँ क्या लिखा है, तीस के आगे पाँच ठो लिख लिया है, इकतीस बट्टे ती पचास, बत्तीस बट्टे पचास, तैंतीस बट्टे पचास, इस प्रकार से लिख लिया है पाँच ठो। अब दोस्तों इसमें क्या किया होगा कि इसका समतुल्य संख्या लिखा है। समतुल्य का मतलब ये हुआ कि अगर अंश में दस से गुणा कराएंगे तो हर में भी दस से गुणा कराना पड़ेगा, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, ये आप भी जानते हैं। इसी प्रकार से दूसरे वाले में भी किया है दस से गुणा ऊपर दस से गुणा नीचे, लेकिन ये दस कहाँ से आया नहीं पता। अब दोस्तों हमसे कितनी संख्या पूछी थी, पाँच परिमेय संख्या पूछा था बीच का। अब दोस्तों अगर यहाँ पे हम लोग पाँच से गुणा कराते हो अंश और हर में तब क्या होता, तीन पच्चे पंद्रह, पाँच पच्चे पच्चीस, चार पच्चे बीस और पाँच पच्चे पच्चीस, यानी कि पंद्रह और पच्चीस के बीच क्या होता, यानी कि पंद्रह और बीस के बीच में पाँच परिमेय संख्या नहीं होता। अगर छः से गुणा कराते तो क्या होता, छः तरी अठारह, छः चौको चौबीस, यानी कि अठारह और चौबीस के बीच में हम लोग का पाँच परिमेय संख्या हो जाता। इस प्रकार से तो दोस्तों इसका सीधा मतलब हुआ कि आप समतुल्य संख्या निकाल करके, समतुल्य संख्या निकाल करके आप इसको हल कर सकते हैं। ध्यान दीजिएगा। दूसरा तरीका है, तीसरा सवाल लगा रहे हैं दूसरे तरीका से, यानी कि तीन बट्टे पाँच है और चार बट्टे पाँच के बीच की पाँच परिमेय संख्या पूछा है। दोस्तों सवाल में क्या किया है कि अंश और हर में दोनों में दस से गुणा कराया है, लेकिन अगर आप आठ से करा लें, नौ से करा लें, बारह से भी करा लें तो कोई आपका फ़र्क नहीं पड़ेगा, आपका आंसर जो भी आए आपका आंसर गलत नहीं हो सकता है। क्या करेंगे हम लोग, चलिए दस से ही करा लेते हैं, मान लेते हैं आप लिख दीजिएगा कि अंश और हर में दस से गुणा कराने पर तो कितना हो जाएगा, तीस बट्टा पचास, चालीस बट्टा पचास। अब क्या करेंगे, तीस और चालीस के बीच में पाँच परिमेय संख्या आप कहीं से भी लिख सकते हैं, आपको ज़रूरी नहीं है कि आप इकतीस से ही चालू करें, आप पैंतीस मतलब कि छत्तीस से बत्तीस से कहीं से भी चालू करके आपको पाँच ठो पूरा देना है, यानी कि तीस और चालीस के बीच में ही होना चाहिए। क्या करेंगे हम लोग यहाँ पे लिखेंगे इकतीस बट्टा पचास, बत्तीस बट्टा पचास, तैंतीस बट्टा पचास। अगर आप यहाँ पे पैंतीस बट्टा पचास लिखते हैं और छत्तीस बट्टे पचास लिखते हैं तो भी आपका गलत नहीं हो सकता, क्योंकि तीस और चालीस के बीच में ही है पाँच परिमेय संख्या, एक दो तीन चार पाँच। इस प्रकार से हम लोग का तीसरा सवाल खत्म हुआ। दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि मैं इस सवाल को बहुत ही अच्छे तरीके से एक्सप्लेन कर पाया हूँ, उम्मीद ऐसा हमको लगता है। अगर दोस्तों ये सवाल अगर आपको पसंद आई है तो इस सवाल इस वीडियो को प्लीज़ लाइक कर लीजिएगा और सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि मेरी हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको ज़रूर मिले। अब दोस्तों सवाल नंबर चौथा हल करेंगे।
चौथा सवाल में बोला है, ध्यान दीजिएगा, सवाल में बोला दोस्तों कि नीचे दिए गए कथन सत्य है या असत्य, कारण के साथ अपने उत्तर दीजिए। अब पहला सवाल बोला है कि प्रत्येक प्राकृत संख्या एक पूर्ण संख्या होती है, ये सत्य है कि असत्य है? ध्यान दीजिएगा, पहले हम लोग सवाल समझेंगे, इसके बाद मैं उदाहरण के साथ इसको मैं बताऊंगा। पहला बोला है कि प्रत्येक प्राकृत संख्या एक पूर्ण संख्या होती है, ऐसा बोला है। क्या करेंगे हम लोग? सवाल है कि प्रत्येक प्राकृत संख्या एक पूर्ण संख्या होती है। अब ध्यान दीजिएगा, जो प्राकृत संख्या होता है, प्राकृत संख्या जो होता है एक से लेकर के सौ तक के बीच की सभी संख्याएं प्राकृत संख्याएं होती है। ध्यान दीजिएगा, जो पूर्ण संख्या होती है, पूर्ण संख्या में जीरो भी शामिल होता है, यानी कि जीरो, एक, दो, तीन, चार, सौ तक होता है। तो इसमें कह रहा था कि प्रत्येक प्राकृत संख्या, प्रत्येक प्राकृत संख्या एक पूर्ण संख्या होती है, तो बात सही है। क्या है, जो प्राकृत संख्या में है वही संख्या पूर्ण संख्या में भी है, लेकिन इसमें क्या है, एक तो जीरो अधिक है, लेकिन प्राकृत संख्या तो है ना। इस प्रकार से ये क्या है, ये कथन सत्य, यानी कि जो पहला है क्या लिखेंगे, यह कथन सत्य है। आगे बोला है कारण भी दीजिए, तो आप लिखिएगा, इसमें कारण भी पूछा है तो आप कारण में लिखिएगा कि प्रत्येक पूर्ण संख्या में प्राकृत संख्या होती है, यानी कि प्रत्येक पूर्ण संख्या में क्या होती है, प्राकृत संख्या होती है। यही हमारा कारण हो गया। अब दोस्तों दूसरा सवाल है, दूसरा हम बोला है कि प्रत्येक पूर्णांक एक पूर्ण संख्या होती है। ध्यान दीजिएगा, बोला है कि प्रत्येक पूर्णांक एक पूर्ण संख्या होती है। पहले हम लोग समझते हैं। दूसरा हम बोला है कि प्रत्येक पूर्णांक एक पूर्ण संख्या होती है। ध्यान दीजिएगा, पूर्ण संख्या का मतलब होता है, पूर्ण संख्या में होता है कि जो संख्याएं होती है पॉजिटिव होता है। पॉजिटिव मतलब हमेशा प्लस वाला संख्या को पूर्ण संख्या माना जाता है, पहली बात। दूसरी बात, वो संख्या दशमलव में नहीं होना चाहिए। अब ध्यान दीजिएगा, जो पूर्णांक होता है, पूर्णांक क्या होता है कि पूर्णांक में सभी संख्याएं आती हैं, यानी कि प्लस वाला संख्या भी पूर्णांक होता है और माइनस वाला संख्या भी पूर्णांक होता है। यानी कि एक है ये भी पूर्णांक है, दो है यानी कि अगर माइनस दो रहेगा ये भी पूर्णांक है। इस प्रकार से पूर्णांक में क्या होता है कि प्लस भी होता है और माइनस भी हो सकता है, लेकिन पूर्ण संख्या में क्या होता है, सिर्फ और सिर्फ प्लस वाला संख्या होता है। तो इसमें बोला है सवाल में कि प्रत्येक पूर्णांक एक पूर्ण संख्या होता है, तो ये कथन असत्य, तो ये कथन, तो सवाल में बोला है कि प्रत्येक पूर्णांक एक पूर्ण संख्या होता है, तो ये कथन हमारा असत्य है। क्या है? असत्य है, क्योंकि सवाल में क्या कहा है कि प्रत्येक पूर्णांक एक पूर्ण संख्या होती है, लेकिन ऐसा तो नहीं होता है, क्योंकि पूर्णांक में तो माइनस वाला संख्या भी आता है, लेकिन पूर्ण संख्या में ऐसा नहीं होता है। तो हम लिखेंगे कारण में कि प्रत्येक पूर्ण, तो हम लोग कारण में लिखेंगे कि प्रत्येक पूर्णांक पूर्ण संख्या नहीं होता है, क्योंकि पूर्णांक में माइनस वाला संख्या भी होता है और पूर्ण संख्या में ऐसा नहीं होता है। इस प्रकार से आप कारण दे सकते हैं। क्या लिखेंगे हम लोग कि पूर्णांक ऋणात्मक भी, ऋणात्मक भी हो सकता है, परंतु पूर्ण संख्या ऋणात्मक नहीं होती है, ऋणात्मक नहीं होती है। ये हमारा कारण हो गया। अब दोस्तों जो तीसरा सवाल बोला है कि प्रत्येक परिमेय संख्या, अब प्रत्येक परिमेय संख्या एक पूर्ण संख्या होती है। तो पहले ही मैंने बताया कि अब दोस्तों हमने जान लिया कि परिमेय संख्या क्या होता है। परिमेय संख्या वो होता है जिसको हम p बट्टे q के रूप में लिख सकते हैं, यानी कि यहाँ पे q हमारा जीरो नहीं होना चाहिए, यानी कि जिस संख्या को हम लोग अंश और हर के रूप में लिख सकते हैं उसको बोलते हैं परिमेय संख्या। दूसरी बात है पूर्ण संख्या। अब पूर्ण संख्या उसको बोलते हैं जो कि प्लस में हो और क्या हो, प्राकृत संख्या के रूप में, यानी कि एक दो तीन चार पाँच इस प्रकार का हो, दशमलव में ना हो। अब ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर अगर हमने लिख दिया कि तीन बट्टे पाँच, तो ये क्या है हमारा परिमेय संख्या है, क्योंकि अंश और हर के रूप में है और हमारा हर यहाँ पे जीरो नहीं है। यह परिमेय संख्या तो है, लेकिन क्या ये हमारा पूर्ण संख्या है? ये हमारा पूर्ण संख्या नहीं है, क्योंकि अगर आप तीस में भाग देंगे पाँच से तो कितना होगा, जीरो दशमलव छः हो जाएगा, जो क्या है, पूर्ण संख्या नहीं है, क्योंकि हमने बताया था कि पूर्ण संख्या कभी दशमलव में नहीं होता है। तो यहाँ बोला क्या है कि प्रत्येक परिमेय संख्या एक पूर्ण संख्या होती है, तो ऐसा कुछ भी नहीं है, प्रत्येक परिमेय संख्या पूर्ण संख्या नहीं हो सकता है। अगर दस बटे पाँच होता तो यहाँ पे पूर्ण संख्या हो जाता, क्योंकि पाँच दूना दस होता, लेकिन क्या बोला है कि प्रत्येक परिमेय संख्या होता है, तो प्रत्येक नहीं होता है, कुछ न कुछ हो सकता है, लेकिन यहाँ पे प्रत्येक नहीं होता है। तो आप यहाँ पे दीजिएगा उदाहरण, ये क्या है, असत्य है, असत्य है। आप यहाँ पे लिख सकते हैं कि प्रत्येक परिमेय संख्या पूर्ण संख्या नहीं होती है, जैसे एक बट्टे दो, इस प्रकार से आप लिख सकते हैं। यानी कि लिखिएगा कि प्रत्येक परिमेय संख्या, प्रत्येक परिमेय संख्या एक पूर्ण संख्या नहीं होती है, नहीं होती है, जैसे एक बट्टे, अगर मान लीजिए हमने लिख लिया एक बट्टे दो तो क्या होगा, जीरो दशमलव पाँच होगा। क्या है, जीरो दशमलव पाँच एक पूर्ण संख्या नहीं है। इस प्रकार से आप दे सकते हैं। दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आपको प्रश्नावली 1.1 मैं बहुत ही अच्छे तरीके से एक्सप्लेन कर पाया हूँ। दोस्तों अगर ये वीडियो आपको पसंद आई है तो इस वीडियो को प्लीज़ दोबारा मैं कहता हूँ लाइक करके, सब्सक्राइब करके और बेल आइकन को दबा लीजिएगा ताकि मेरी हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको ज़रूर मिले। सो फ्रेंड्स मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।